जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, रात्रि 12 बजे अगर कोई भी व्यक्ति माता काली के इस मंत्र को 41 बार बोल दे तो उसी समय माता के दर्शन होते हैं उस व्यक्ति को। जी हाँ भक्तों, आज मैं आपको महाकाली का एक ऐसा मंत्र बताने जा रही हूँ। यदि आप इस मंत्र को रात्रि 12 बजे करीब बोल के सो जाते हैं तो स्वयं माँ काली आपको अपने रूप में दर्शन देने लगती है। और याद रखिएगा कि जब भी आपको जीवन में माँ काली के दर्शन करने हो या माँ काली से कुछ बात करनी हो, तब ही आप इस मंत्र का इस्तेमाल करिएगा। जैसे रात्रि में आप सोते हैं तो सोने से पहले आपको ये मंत्र बोलना है और इसका एक समय है, यानी कि 12 बजे करीब जब आप इस मंत्र को बोलोगे तो स्वयं माता अपने रूप में आपको दर्शन देगी। और ये वीडियो मैंने उन भक्तों के लिए बनाई है जो भक्त कहते हैं कि हम 10 साल से 20 साल से माँ काली की सेवा करते आ रहे हैं, लेकिन माता काली ने अभी तक हमें दर्शन नहीं दिए हैं। माँ काली हमें किसी भी रूप में नहीं दिखाई देती और ना ही माता हमारे कार्यों को सफल करती है। तो यही सवाल सब भक्त कमेंट में करते हैं, तो उन्हीं भक्तों के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है ताकि उन भक्तों को पता चल पाए कि माँ काली के दर्शन करने हों तो हम कैसे कर पाएंगे। अब जो मैं आपको मंत्र बताने जा रही हूँ, आप यकीन नहीं मानेंगे, इस मंत्र का जाप कलयुग में 90% लोग करते हैं अपने घर में। मतलब 90% लोगों को पता है इस मंत्र के बारे में कि कितना पावरफुल माँ काली का बीज मंत्र है। इस मंत्र में ये नहीं है कि आपका गुरु होगा तभी आप इसका जाप कर पाएंगे। गुरु है तब भी आप जाप कर सकते हैं, गुरु नहीं है तब भी आप जाप कर सकते हैं। तो कैसे कैसे करना है सब कुछ मैं वीडियो में बताऊंगी। और बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। तो जो मैं आपको मंत्र बताने जा रही हूँ, सबसे पहले मैं आपको ये बताती हूँ कैसे आपको इसका जाप करना है। जैसे देखिए, रात्रि में जब आप लोग सोते हैं तो चाहे आप 10 बजे सो, 9 बजे सो, कितने बजे भी आप सो, लेकिन आपको इसका जाप करेक्ट 12 बजे करना है, क्योंकि इसका एक ही समय है 12 बजे जाप करना। जब 12 बजे आप इस मंत्र को 41 बार बोल के सोते हैं तो ही आपको माँ काली के स्वयं रूप में दर्शन होते हैं।
अभी देखिए आपको क्या करना है, थोड़े से आपको काले तिल लेने हैं और थोड़ी सी आपको पीली सरसों लेनी है। काले तिल और पीली सरसों को दोनों को एक साथ आपको मिक्स कर लेना है, ठीक है। और इसे आप किसी लाल कपड़े में या फिर काले कपड़े में बांध लीजिएगा, जैसे पोटरी टाइप में बांधते ऐसे ही बांध के आपको इसे अपने हाथों में रख के इस मंत्र को इकतालीस बार बोलना है, ठीक है। मंत्र बता रही हूँ, ध्यान से सुन लीजिए। मंत्र है ओम नमो नमो महाकाली, दोनों हाथ बजाए ताली, जा बैठी पीपल की डाली, शमशान में विराजने वाली काली कंकाली महाकाली, दर्शन दे मेरी महाकाली, दर्शन दे मेरी महाकाली, दर्शन दे मेरी महाकाली। दुहाई तुझे गुरु गोरखनाथ की, दुहाई तुझे ईश्वर मच्छिंद्रनाथ की, ठीक है। ये जो मंत्र मैंने आपको बताया है ये माँ काली का बहुत पावरफुल मंत्र है और इस मंत्र को आप एक बुक में लिख लीजिएगा, इसको अच्छे से याद करके तभी आप इसका इस्तेमाल करना। अभी जैसे मैंने आपको बताया कैसे करना है, चाहे आप कितने बजे भी सो, लेकिन आपको इस मंत्र का जाप करना है करेक्ट बारह बजे। जब करेक्ट बारह बजे आप इस मंत्र को बोलोगे तो थोड़े से आपको काले तिल की ज़रूरत पड़ेगी और थोड़े से पीली सरसों, दोनों मिक्स करके आप काले कपड़े में या फिर लाल कपड़े में बांध के पोटरी टाइप में बना के अपने हाथ में रख लीजिएगा और इस मंत्र को इकतालीस बार बोल दीजिएगा। जैसे ही मान लीजिए आप इस मंत्र को इकतालीस बार बोल लेते हैं तो काले तिल और जो पीली सरसों आपने ली है उसे आपको अपने सिरियाने में रख देना है और बस सो जाना है। उसके बाद आपको कोई काम नहीं करना, डायरेक्ट सोना है। जैसे ही आप सोते हैं उसी रात में आपको माँ काली के स्वयं रूप में दर्शन होंगे। जिस रूप में माँ काली को आप अपने घर में पूजते हो वही रूप माँ काली आपको सपने में दिखाएगी। और अगर कुछ भी बात करना चाहते हैं, कुछ भी पूछना चाहते हैं तो इस तरीके का इस्तेमाल करके आप माता के दर्शन भी कर सकते हैं, माता से बात भी कर सकते हैं, माता से किसी भी चीज़ की जानकारी ले सकते हैं। सबसे आसान तरीका बता दिया। मंत्र थोड़ा सा बड़ा है लेकिन बहुत पावरफुल मंत्र है। हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रही हूँ इस मंत्र का जो भी जाप करेगा इकतालीस बार रात्रि बारह बजे इसी तरीके से जैसे मैंने बताया है तो उसको माँ काली के दर्शन स्वयं रूप में होंगे ही होंगे। तो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। अगर कुछ पूछना है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली आपकी मनोकामनाएं पूरी करे।